तो हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं कि सभी अच्छे ही होंगे। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं क्लास नाइन्थ का त्रिमासिक एग्जाम का ओरिजिनल प्रश्न पत्र आ चुका है और ये क्लास नाइन्थ का इंग्लिश का ओरिजिनल प्रश्न पत्र आ चुका है, जो एक एकदम से ओरिजिनल प्रश्न पत्र है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग पूरा क्वेश्चन यहाँ पर देख सकते हैं, बिल्कुल ओरिजिनल प्रश्न पत्र है। इसके बाद में सब्जेक्टिव भी बताया जाएगा आप लोगों को, ठीक है। तो आप लोग करना क्या है, तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ठीक है। इस वीडियो को सुधांशु सर पढ़ाएंगे, ठीक है। तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। चलिए अब सुधांशु सर जो है इस वीडियो को मतलब पूरा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सब बताएंगे आप लोगों को, ठीक है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। आप लोगों को क्या करना है, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। इंग्लिश का ओरिजिनल प्रश्न पत्र हम लोग लेकर आ रहे हैं, ठीक है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। आप लोग को क्या करना है, वीडियो को शेयर करते रहिएगा और कमेंट भी करके आप लोग बताइए कि आप लोग कौन से ज़िले से हैं, ठीक है। चलिए हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं, आप लोग को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए।
हेलो दोस्तों, हमें मेरा नाम सुधांशु शेखर है। जैसा प्रकाश सर बोले, अभी आप लोगों को इंग्लिश हम पढ़ाएंगे। इंग्लिश का क्लास जो Quarterly Examination 2023 का है। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर वन से। क्वेश्चन नंबर वन है, who was getting down at Saharanpur. मतलब है इसका कि सहारनपुर में नीचे कौन जा रहा था। Who was the getting down at Saharanpur, ठीक है। तो इसका आंसर होगा, ऑप्शन है ऑथर, बी ऑप्शन है गर्ल्स, सी सी ऑप्शन है आंट, डी ऑप्शन है पेरेंट्स। तो इसका सही जवाब होगा पेरेंट्स। पेरेंट्स सहारनपुर में पेरेंट्स सहारनपुर में डाउन जा रहे थे, ठीक है। अब आइए दूसरे क्वेश्चन पर आते हैं। Who is the lady with a difference. Who is a lady with difference. इसका मतलब ये हुआ कि ये ऐसा लग रहा है कि ये कोई किताब का नाम है, a lady with a difference. तो इस किताब का ऑथर कौन था, तो या फिर इस किताब ये किताब किसके ऊपर बेस्ड था, ये पूछा जा रहा है कि ये या तो ये किताब के बारे में है या फिर उसके किसके ऊपर लिखा हुआ है इसके बारे में है। तो पहला ऑप्शन है इंदिरा गांधी, दूसरा ऑप्शन है प्रतिभा पाटिल, तीसरा ऑप्शन है महादेवी वर्मा और चौथा ऑप्शन है इस्मत चौगटी, ठीक है। तो इसका सही आंसर होगा डी, इस्मत चौगटी, ठीक है। अब इस्मत चौगटी ये इसका सही ऑप्शन होगा, ठीक है। अब आते हैं तीसरा प्रश्न पर। Which was the chunni introduced at Baghdadi Qubaida, ठीक है। When was chunni introduced to Baghdadi Qubaida. इसके ऑप्शन है टू इयर्स, बी ऑप्शन है फोर इयर्स, सी ऑप्शन है सिक्स इयर्स, डी ऑप्शन है एट इयर्स। तो इसका सही जवाब होगा बी, फोर इयर्स, चार साल इसका सही ऑप्शन उत्तर होगा, ठीक है। अब आते हैं चौथा प्रश्न पर। चौथा प्रश्न है who is where is Logan airport. Logan airport कहाँ पर स्थित है, ठीक है। इसका ऑप्शन ए है लंदन, बी ऑप्शन है बोस्टन, सी ऑप्शन है बाली, डी ऑप्शन है ऑस्ट्रेलिया। मतलब लोगन एयरपोर्ट कहाँ पे स्थित है, तो इसका सही जवाब होगा बोस्टन। ये बोस्टन में स्थित है, बोस्टन इंग्लैंड में है, एक शहर का नाम है, वहीं पे ये स्थित है, ठीक है। अब आते हैं पांचवा प्रश्न पर। पांचवा प्रश्न है who is the author of the accidental tourist. Accidental tourist, the accidental tourist एक किताब का नाम है और इसके लेखक कौन है। पहला ऑप्शन है विलियम ब्राइसन, दूसरा ऑप्शन है बिल ब्राइसन, तीसरा ऑप्शन है विल टाइसन और चौथा ऑप्शन है माइक टाइसन, ठीक है। तो इसका सही ऑप्शन, सही उत्तर होगा, पांचवा का सही उत्तर होगा ए, <clears throat> मतलब विलियम ब्राइसन। विलियम ब्राइसन इस किताब द एक्सीडेंटल टूरिस्ट के ऑथर हैं, ठीक है। अब छठे प्रश्न पर आते हैं, for how long is the ordinary women married, ठीक है, कितने साल तक एक ऑर्डिनरी वुमेन मैरिड रह सकती है, ठीक है। तो इसका सही उत्तर है, पहला ऑप्शन है फाइव ईयर्स, दूसरा ऑप्शन है टेन ईयर्स, तीसरा ऑप्शन है फिफ्टीन ईयर्स और चौथा ऑप्शन है ट्वेंटी ईयर्स। तो इसका सही ऑप्शन, सही उत्तर होगा बी, टेन ईयर्स। टेन ईयर्स तक कोई भी एक आम महिला मैरिड रह सकती है, ठीक है। अब आते हैं सातवें प्रश्न पर। सातवां प्रश्न है, who was, who was Bismillah marital uncle, ठीक है। बिस्मिल्लाह का मैरिटल अंकल, मैरिटल अंकल का मतलब हुआ चचेरे, चचेरे अंकल वो कौन थे? मतलब एक अपना अंकल होता है उसको सिर्फ अंकल बोलते हैं, अपने पिताजी का भाई वो खुद का एक सिंपल अंकल बोलते हैं, और चाचा, जो चाचा होते हैं उनको हम मैरिटल अंकल बोलते हैं, ठीक है। तो इस सात नंबर क्वेश्चन है, who was the Bismillah marital uncle, ठीक है। इसका पहला ऑप्शन है रसूल बख्श खान, दूसरा ऑप्शन है पैगंबर बख्श, तीसरा ऑप्शन है दिगंबर बख्श और चौथा ऑप्शन है अली बख्श। तो इस सातवें नंबर प्रश्न का सही उत्तर होगा अली बख्श। अली बख्श जो थे वो बिस्मिल्लाह के मैरिटल अंकल थे, ठीक है। अब पहुंचते हैं भाई दोस्तों आठवें क्वेश्चन पर। आठवां क्वेश्चन है, व्हेन वाज बिस्मिल्लाह बॉर्न, मतलब बिस्मिल्लाह का जन्म कब हुआ था? तो इसका सही उत्तर, स-, इस-, इसके ऑप्शन है, एक पहला ऑप्शन है मार्च दो, मार्च दो उन्नीस सौ सोलह, मार्च इक्कीस उन्नीस सौ सोलह, मार्च ग्यारह उन्नीस सौ सोलह और मार्च इकतीस उन्नीस सौ सोलह। तो आठवां नंबर प्रश्न का सही उत्तर होगा बी ऑप्शन, मार्च इक्कीस उन्नीस सौ सोलह। अब आते हैं नौवां नंबर क्वेश्चन पर, who burn the playing of musical instrument called pungi, who banned the playing of musical instrument called pungi. Pungi एक तरह का बजाने का यंत्र है, बजाने वाला एक यंत्र है, और उस किसने इसको बैन कर दिया था? इसका ऑप्शन है A emperor Jahangir, B emperor Aurang-, Aurangzeb, C emperor Humayun, D emperor Akbar. Emperor का मतलब <coughs> शहंशाह, शहंशाह जिसको हम बोलते हैं वो एम्पेयर का मतलब होता है, ठीक है। तो इसका सही उत्तर होगा नवा नंबर प्रश्न का बी, एम्पेयर औरंगजेब। औरंगजेब ने पुंगी को बजाने से इस पर बैन लगा दिया था, क्योंकि पुंगी हिंदू, हिंदू लोगों में इसे बजाया जाता था। अब आते हैं दसवें नंबर प्रश्न पर, Hera was the point of stumbling upon, Hera was point of stumbling upon. इसके ऑप्शंस हैं, थोड़ा सा इसमें गड़बड़ दिया गया है, दो दो बार सी और डी दे दिया गया है, तो हम लोग ए बी सी डी ही करेंगे, ठीक है। इसका पहला ऑप्शन है नरसाइसस, दूसरा ऑप्शन है इको, तीसरा ऑप्शन है हरक्लस और चौथा ऑप्शन है जेसस, ठीक है। तो दसवां नंबर प्रश्न का सही उत्तर होगा जेसस। एक सेकंड, चौथा नंबर प्रश्न का उत्तर होगा जेसस, ठीक है। अब आते हैं ग्यारहवें नंबर प्रश्न पर। ग्यारहवें नंबर प्रश्न,
चलो।
ग्यारह नंबर प्रश्न है। ग्यारह नंबर प्रश्न आने से पहले हम आपको बता देना चाहेंगे कि ये प्रश्न पत्र कल जो एग्जाम है उसमें पूछा जाएगा। ये काफ़ी ज़्यादा हम लोग रिसर्च कर कर इसको बताए हैं और यही कल के एग्जाम में मोस्टली पूछा जाएगा। तो आप लोग इसको पूरा अच्छे तरीके से सुनिए, सारे ऑप्शंस को अच्छे से पढ़ लीजिएगा और लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा हमारे चैनल को। आपको अच्छा लगता है ये वीडियो और इसके प्रश्न तो आप लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा दोस्तों, ठीक है। अब आते हैं ग्यारह नंबर प्रश्न पर। इको वाज अ, इको क्या होता है, ठीक है। इको क्या होता है, मतलब था, वाज लग गया तो मतलब था, पास्ट टेंस में चला गया। इको वाज अ, इसका ऑप्शन है ए, ए ऑप्शन है हीरो, बी ऑप्शन है गॉड, सी ऑप्शन है नाइफ, नेफ और डी ऑप्शन है क्वीन। दोस्तों इसका सही उत्तर होगा ग्यारह नंबर प्रश्न का सी, नाइफ, ठीक है। अब आते हैं बारहवें नंबर प्रश्न पर। द बारह नंबर प्रश्न है the head was the head of the withered Narcissus is, the head of withered Narcissus is, head का मतलब यहाँ पे उच्च से है, ठीक है। उसका उच्च अधिकारी कौन था, मतलब उसके ऊपर कौन था, उसका हेड कौन था। नहीं बोलते हैं ऐसे दरोगा, जैसे कोई चपरासी होता है तो उसका हेड होता है उसका मालिक, उस तरह का यहाँ पे मीनिंग इसका आएगा। इसका पहला ऑप्शन है red and yellow, B option है gold and white, C option है पिंक एंड वाइट और डी ऑप्शन है पिंक एंड गोल्ड। तो बारहवां नंबर प्रश्न का सही उत्तर होगा A option, red and yellow. The head of the withered Narcissus is red and yellow, ठीक है। अब आते हैं तेरह नंबर प्रश्न पर। ये एक तरह से फिल इन द ब्लैंक्स है, फिल इन द ब्लैंक्स है। For every dash human beings alive now only one was alive in year nineteen ninety fifty. इस क्वेश्चन का मतलब हुआ कि <clears throat> हर फॉर एवरी हर dash human beings alive now, अभी तक कितने ह्यूमन बींग्स अभी तक जिंदा हैं वैसे जो कि ईयर 1950 में जिंदा थे। अभी 2023 में कितने लोग ऐसे हैं जो अभी तक जिंदा हैं जो 1950 तक 50 में जिंदा थे। तो तेरह नंबर प्रश्न का उत्तर होगा, पहला ऑप्शन है ए में 14, बी में 12, सी में 11, डी में 16। तो दोस्तों तेरह नंबर प्रश्न का सही उत्तर होगा सी। अभी तक 11 ऐसे लोग हैं जो 1950 में जिंदा थे और अभी भी जिंदा हैं, ठीक है। तो छोटा कर देते हैं। अब चौदह नंबर प्रश्न पे आते हैं। चौदह नंबर प्रश्न है the speaker in self introduce is dash women. The speaker in self introduce is dash women. Speaker मतलब बोलने वाला खुद को इंट्रोड्यूस करता है किस तरह की लड़की से। तो इसका पहला ऑप्शन है मॉडर्न, दूसरा ऑप्शन है ऑर्डिनरी, तीसरा ऑप्शन है डेयरिंग, चौथा ऑप्शन है एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी। तो चौदह नंबर प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑर्डिनरी। जैसा कि ऊपर भी एक क्वेश्चन में आपने देखा था कि ऑर्डिनरी वुमेन का जिक्र हुआ था, तो इसका सही आंसर होगा बी ऑर्डिनरी वुमेन। अब आते हैं पंद्रह नंबर प्रश्न पर। The shell mentioned in a poem is of. The shell mention poem में शेल मतलब खोल, पोयम में कौन किसके खोल का जिक्र हुआ है? क्वेश्चन है कि पोयम में किसके शेल का मतलब खोल का जिक्र हुआ है। इसमें ऑप्शन ए है क्रैब मतलब केकड़ा, बी टॉर्टोइज मतलब कछुआ, सी स्नेल मतलब घोंगा, डी टर्टल मतलब ये भी एक तरह का कछुआ ही होता है जिसको हम लोग टर्टल बोलते हैं। तो पंद्रह नंबर प्रश्न का सही उत्तर होगा बी टोर्टोइज, टोर्टोइज का जिक्र हुआ है। ठीक है, अब आते हैं सोलह नंबर प्रश्न पर। What is hacked in poem sound? Sound poem में क्या चीज़ हैक हुआ है? ठीक है, इसका ऑप्शन है A root, B tree, C rope, D blossom. तो सोलह नंबर प्रश्न का सही उत्तर होगा ट्री। ट्री को हैक किया, हैक्ड है पोयम साउंड में, साउंड पोयम में ट्री को हैक किया गया है। ये आप उस तरह का हैक नहीं समझेंगे जैसे कंप्यूटर हैकिंग वगैरह होता है, ये पोयम में एक तरह से बोला गया है कि ट्री को हैक किया गया है। ठीक है, अब दोस्तों सत्रह नंबर प्रश्न पर आते हैं। प्रश्न पर आने से पहले आपको हम फिर बता दें, ये प्रश्न हम लोग कल के आने होने वाले एग्जाम के लिए कर रहे हैं और ये प्रश्न आप अच्छे से पढ़ लें, यही प्रश्न कल पूछा जाएगा। और आपको ये अच्छा लग रहा है तो इसको लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिए हमारे चैनल को। ठीक है दोस्तों, तब अब बढ़ते हैं आगे सत्रह नंबर प्रश्न पर। Which season is mentioned in the poem sound? Sound poem में कौन से सीजन का जिक्र किया गया है? ठीक है, इसका पहला ऑप्शन है विंटर एंड स्प्रिंग, दूसरा है स्प्रिंग एंड समर, तीसरा ऑप्शन है स्प्रिंग एंड ऑटम और चौथा ऑप्शन है ऑटम एंड विंटर। विंटर का मतलब ठंड, स्प्रिंग का मतलब वसंत ऋतु, ऑटम का मतलब वसंत ऋतु के बाद आने वाला और समर का मतलब गर्मी का मौसम। ठीक है, तो सत्रह नंबर प्रश्न का सही उत्तर है C spring and autumn. Sound poem में स्प्रिंग एंड ऑटम का जिक्र हुआ है। ठीक है दोस्तों, अब आते हैं अठारह नंबर प्रश्न पर। अठारह नंबर प्रश्न है who was written to daffodils. Daffodils एक बुक है, उसको किसने लिखा है? ठीक है, तो इसका ऑप्शन है, उसका ऑप्शन है ए रॉबर्ट हार्डी, दूसरा ऑप्शन है रॉबर्ट एंड्रयूज, तीसरा ऑप्शन है रॉबर्ट हेरिक और चौथा ऑप्शन है रॉबर्ट डेविडसन। तो अठारह नंबर प्रश्न का सही उत्तर होगा रॉबर्ट हेरिक। रॉबर्ट हेरिक ने the daffodils लिखा है। अब आएंगे उन्नीस नंबर प्रश्न पर। उन्नीस नंबर प्रश्न पर आने से पहले बच्चों आपको बता दें कि जो क्वेश्चन हम आपको करा रहे हैं ये कल आने वाले एग्जाम में आएगा और आपको ये क्वेश्चन अच्छा लग रहा है तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिए। हमारे चैनल का नाम है गुरु मॉनिटर स्टडी पॉइंट, इसको आप लाइक और सब्सक्राइब जरूर से जरूर करिए। अब आते हैं उन्नीस नंबर प्रश्न पर। उन्नीस नंबर प्रश्न है the Guru the girl sorry the girl in the I are not here was to get down at. ठीक है, the girl in the I are not here was to get down at. The the I are not here, ये एक तरह का ठीक है, इसमें कौन किसको डाउन नहीं करने का जिक्र किया गया है। पहला ऑप्शन है एक रोहानन, रोहाना सॉरी एक ऑप्शन है रोहाना, बी ऑप्शन है डेहरा, सी ऑप्शन है सहारनपुर, डी ऑप्शन है मसूरी। ठीक है, तो उन्नीस नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा सहारनपुर। जैसा कि आपको बता दें ऊपर भी एक क्वेश्चन हमने किया था जिसमें सहारनपुर का पहले नंबर क्वेश्चन में ही सहारनपुर का जिक्र हुआ था, तो आप उससे भी जान सकते हैं किस चीज़ का क्या आंसर हो सकता है। आप थोड़ा आप अपने से तुक्का तड़का लगा सकते हैं अगर आपको याद ना हो तो, ठीक है। अब आते हैं बीसवें नंबर प्रश्न पर। Ruskin Bond is a recipient of dash award for the English. Ruskin Bond को कौन से अवार्ड के लिए नॉमिनेट किया गया था, ठीक है, उनको रेसिपेंट बनाया गया था। रस्किन बॉन्ड एक तरह के, एक तरह के एक व्यक्ति का नाम है, उसको किस अवार्ड के लिए इंग्लिश में लिटरेचर में किया गया था। तो इसका ऑप्शन है A Jnanpith, B Costa book, C the national book and D Sahitya Akademi. तो इसका बीस नंबर प्रश्न का सही उत्तर होगा साहित्य अकादमी, ठीक है। अब आते हैं इक्कीसवें नंबर प्रश्न पर। He, he differs dash you, he differs dash you, ये फिल इन द ब्लैंक्स है, यहाँ पे हमको भरना है। इसमें ऑप्शन है A with, B for, C on, D at. तो इक्कीसवें नंबर प्रश्न का, इक्कीसवें नंबर प्रश्न का सही उत्तर होगा with. He differs with you. With यहाँ पे एक तरह से वर्ब का काम करेगा, मतलब आप उससे अलग हो। He differs dash you, he differs with you, वो आपसे अलग है। आपसे इसमें विथ जोड़ने से आपसे का पता चलता है, ठीक है। अब आते हैं बाईसवें नंबर प्रश्न पर। You should not laugh dash the poor, ये भी एक तरह का फिल इन द ब्लैंक्स है दोस्तों। You should not laugh, laugh dash at the poor, आपको नहीं हंस-, हंसना चाहिए डैश गरीब आदमी, ठीक है। तो आप इसमें कहेंगे इसमें, उसमें, उस पर, किसी पर, इस तरह का हम सब यूज़ करते हैं कि आपको उस पर नहीं हंसना चाहिए, आपको उसमें नहीं हंसना चाहिए, आपको उसके ऊपर नहीं हंसना चाहिए। तो इसमें बाईस नंबर प्रश्न का सही उत्तर होगा एट। आप कह सकते हैं, मैंने बोला कि आपको किसी के ऊपर नहीं हंसना चाहिए, you should not laugh dash the poor, you should not laugh on the poor. On the poor करें कहेंगे तो ये उसके ऊपर का हो जाएगा, मतलब किसी चीज़ के ऊपर हो जाना। और एट का भी मतलब किस ऊपर ही होता है, लेकिन इसमें कोई सामग्री का यहाँ पे वर्णन नहीं किया गया है, इसमें वर्णन किया गया है एक तरह के भावना का। तो जहाँ भावना का वर्णन होता है वहाँ एट शब्द का यूज़ किया जाता है अगर किसी के ऊपर भावना दर्शाना हो तो। अब आते हैं तेईसवें नंबर प्रश्न पर। A set of combs dash been bought, ये भी एक तरह का फिल इन द ब्लैंक्स है। A set of combs, combs मतलब जो बाल झाड़ने वाला जो होता है, जिसे हम बाल झाड़ते हैं उसको कॉम्ब कहते हैं, ठीक है। तो a dash have, a set of dash been bought, इसका ऑप्शन है, ऑप्शन ए में है हैव, ऑप्शन बी में है वेयर, ऑप्शन सी में है हैज, ऑप्शन डी में है आर। तो तेईस नंबर प्रश्न का सही उत्तर होगा C, a set of comb has been bought, ठीक है दोस्तों। फिर आगे बढ़ते हैं चौबीसवें नंबर प्रश्न पर। He dash has a ghost last night, ये भी एक तरह फिल इन द ब्लैंक्स है कि he dash a ghost last night. इसका ऑप्शन है A see, B saw, C has been, D seen. मतलब उसने एक भूत को देखा, क्योंकि सब चीज़ इसमें जितने ऑप्शंस हैं इसमें सभी में यही दर्शाया गया है कि किसी ने भूत को देखा, लेकिन अकॉर्डिंग टू इंग्लिश लिटरेचर इसमें सही ऑप्शन कौन सा होगा ग्रामर के थ्रू। तो चौबीस नंबर प्रश्न का सही उत्तर होगा C, has been. He has seen a ghost last night, उसने कल रात को एक भूत को देखा था। अब आगे बढ़ते हैं पच्चीसवें नंबर प्रश्न पर। चूज द करेक्ट स्पेलिंग, इसमें स्पेलिंग करेक्शन देखना है कि कौन सा स्पेलिंग इसमें से करेक्ट है। और इसमें वर्ड जो है वो है रिसोर्स, ए में, बी में, सी में, डी में, सब में रिसोर्स ही लिखा गया है। अलग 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 अल्फाबेट को चेंज कर करके रिसोर्सेज ही लिखने का प्रयास किया गया है, लेकिन इसमें से कौन सा स्पेलिंग सही है, इसमें डी नंबर स्पेलिंग सबसे सही है, R E S O U R C E S, ठीक है। तो सही ऑप्शन होगा पच्चीस का डी रिसोर्स, रिसोर्सेज। छब्बीस नंबर प्रश्न पे आते हैं, choose the correct spelling, choose the correct spelling. इसमें भी आपको स्पेलिंग ही करेक्ट चूज करना है और जो वर्ड दिया गया है वो है एग्जिस्टेंस, एग्जिस्टेंस कहते हैं उसको। तो इसमें भी सब अलग अलग अल्फाबेट यूज करके एग्जिस्टेंस लिखने का ही वो यूज मतलब कोशिश किया गया है, लेकिन इसमें से करेक्ट स्पेलिंग क्या है, इसका करेक्ट स्पेलिंग होगा existence, B E X I S T A N C E, existence, existence कहते हैं इसको। एग्जिस्टेंस कितना बार लोग बोलते हैं, लेकिन इसका सही प्रोनाउंसिएशन होगा एग्जिस्टेंस। ठीक है दोस्तों, अब आते हैं सत्ताईसवें नंबर प्रश्न पर। सत्ताईसवें नंबर प्रश्न में है choose the passive voice of the following sentence. इसमें एक सेंटेंस दिया गया है जिसका आपको पैसिव वॉइस चूज करना है। ठीक है, तो इसका ए नंबर में है by whose was it done, इसमें by whom it was done, by whom were it done, by who it was done. ठीक है, तो इसमें पहला ऑप्शन है सत्ताईस का by whose it was done, B का है by whom it was done, C का है by whom were it done, D का है by who it was done. तो इसका सही आंसर होगा C, by whom were it done. ठीक है दोस्तों, अब आते हैं अट्ठाईसवें नंबर प्रश्न पर, choose the passive voice of the following sentence. Ramu plays tennis, ये पैसिव वॉइस इसका क्या होगा? तो इसका ऑप्शन है टेनिस, ए में tennis was played by Ramu, B है tennis was played by Ramu, tennis C है tennis is being played by Ramu, D है tennis has been played by Ramu. तो इसका सही ऑप्शन होगा अट्ठाईस का B, tennis is played by Ramu. अब आते हैं उन्नीस उनतीसवें नंबर प्रश्न पर। उनतीसवें नंबर प्रश्न है choose a indirect speech of the giving sentence. Sentence का नाम है he said we heard this news yesterday. He said, उसने कहा कि हमने कल रात ये न्यूज सुना था। अब इसका इनडायरेक्ट स्पीच हमें जानना है। ए है he said that they had heard that news the previously day, B है he said that he had heard the news yesterday, C है he said that he had heard the news next day, D है he said that they had heard this news yesterday. देखिए दोस्तों, इसमें सब कुछ ग्रामर का खेल है, है ना। आपको ये सारे सेंटेंस सही लग रहे होंगे, लेकिन इसमें ग्रामर की वजह से इसमें सही आपको चूज करना है। वो हम आपको जब क्लास कराएंगे इंग्लिश का तब आपको बताएंगे। अभी हम आपको डायरेक्ट आंसर बताते हैं। इस उनतीस नंबर प्रश्न का आंसर होगा D, he said that they had heard this news yesterday. अब आते हैं अंतिम तीसरे नंबर प्रश्न पर। तीसरा नंबर प्रश्न है the the indirect speech of the given sentence, he said where is my car. इस सेंटेंस का इनडायरेक्ट स्पीच क्या होगा? इसका ऑप्शन है he asked where it has he asked where was his car, B option है he asked where his car was, C option है he told where my car is, D option है he inquired where my car was. तो तीस नंबर तीसरे और अंतिम प्रश्न का सही उत्तर होगा option A, he asked where was his car. तो अभी आपको हमने तीस क्वेश्चन कराए और ये तीसों क्वेश्चन आपको कल के एग्जाम में पूछा जाएगा। आप लोग बहुत अच्छे से, अगर किसी को याद ना हो, आपने लिखा नहीं हो, तो फिर से इस वीडियो को देखकर आप सारे आंसर्स और क्वेश्चंस लिख लीजिए, इसको पढ़ लीजिए, कल के एग्जाम में पूछा जाएगा। और आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। हमारे चैनल का नाम है Guru monitor study point. Thank you दोस्तों, फिर मिलेंगे।
तो हेलो दोस्तों, आप लोग बताइएगा कि सर ने कैसे पढ़ाया, ठीक है। सर जो है सुधांशु सर, ये आप लोगों को इंग्लिश पढ़ाते हैं इसी चैनल पर, ठीक है। हम लोग ऑफलाइन क्लासेस जो कराते हैं उसमें ये पढ़ाते हैं, तो हम लोग साथ में ही वीडियो बनाते हैं, ठीक है। तो आप लोगों को क्या करना है, तो वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और व्हाट्सअप में जुड़ जाइए आप लोग। ये ओरिजिनल प्रश्न पत्र है जो आपके कल तीस तारीख के एग्जाम में आपको रहेगा, ठीक है। तो आप लोग क्या करना है, जल्दी से लाइक कर दीजिए, चैनल पर नया सब्सक्राइब कर दीजिएगा और व्हाट्सअप ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो डिस्क्रिप्शन से डायरेक्ट आप लोगों को ग्रुप में जुड़ जाइएगा, ठीक है। तो आप लोगों को क्या करना है, आ, मेरा नंबर है उस पर आप लोगों को मैसेज करके वहाँ पर मैं आपको लिंक दूंगा ग्रुप का, तो वहाँ से आपको जुड़ जाना है। नंबर है बासठ जीरो सत्तर बत्तीस सात सौ बीस, ठीक है। तो इसी नंबर पर आप लोगों को जुड़ जाना है व्हाट्सअप ग्रुप का। तो चलिए हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, टेक केयर, अपना ख्याल रखिएगा।